Hey kids, hi. First practice work video जा चुका है। सेकेंड है हमारे पास बॉर्डर। बॉर्डर जो मधुबनी पेंटिंग का सबसे मेन पॉइंट होता है। किसी भी चीज़ को बॉर्डर की सुंदरता से घेर के बीच में उस थीम को, उस सोची हुई वर्क को बनाते हैं। तो जैसे फाइन आर्ट में मास्किंग टेप लगता है तब बीच में आर्ट बनता है, फिर वो मास्किंग टेप हटाते हैं तो वो आर्ट और खिलता है। तो यहाँ बेसिकली हम लोग बॉर्डर बनाते हैं और उस बॉर्डर को पूरा, वो बॉर्डर चारों कॉर्नर में बनती है, सेम डिज़ाइन कलेक्ट करते हैं बॉर्डर में और बीच में हम लोग कोई थीम वर्क करते हैं, ठीक है। तो ये आपका फर्स्ट प्रैक्टिस वर्क था। उससे पहले मैं आप लोगों को एक और प्रैक्टिस वर्क दूंगी। वो प्रैक्टिस वर्क है कमल और फिश का, क्योंकि हमारा जो सेकेंड वर्क है सिलेबस के हिसाब से वो हम हमारा फ्लावर है। फ्लावर बनाएंगे तो एक फ्लावर की शीट बनाएंगे, तो फ्लावर बनाएंगे इसलिए हम लोगों को फ्लावर पे काम करना है। तो मुझे तो नहीं पता है जो फ्लावर अगर मैं इस तरीके से बना लेती हूँ, सपोज़ मैंने इस तरीके से फ्लावर ड्रॉ किया और लोटस ड्रॉ किया और बना लिया, इसको देख के मुझे नहीं लगता है सब लोग बना पाएंगे। एवरी पर्सन सब लोग बना ले इसको देख के बस। ये आर्ट सब में नहीं होता है, और जो अब होता भी है लेकिन कुछ लोग रॉ होते हैं लेकिन आर्ट को सीखना चाहते हैं। तो सबसे पहले एक छोटा सा सर्कल ड्रॉ करेंगे, उस सर्कल को डबल लाइन में कन्वर्ट कर लेंगे, मतलब एक और लाइन उस पर डाल देंगे। उस सर्कल के ऊपर एक लाइन ड्रॉ करेंगे, यहाँ से पेटल बनाने, यहाँ से उसका बीच का पॉइंट बनाने के लिए उस लाइन से दोनों तरफ इस तरीके से उठ जाएंगे। Then एक स्लीपिंग लाइन लेंगे, स्लैंडिंग टाइप से। स्लीपिंग अगर देखें तो इस तरीके से सीधी जाएगी, थोड़ी सी वो अपने आप में झुकी हुई रहेगी, और ये जो लाइन रहेगी यहाँ से ज़्यादा होके नीचे जाके कम हो जाएगी। इस फिर से नीचे जाके कम हो गए, फिर से एक लाइन लिया, नीचे जाके कम हो गए, फिर से एक लाइन लिया और नीचे जाके कम हो गए। सेम पेटल आपको इस साइड भी बनानी है, बट how बनाओगे आप कैसे, कहीं एक दो आगे पीछे छोटे ऊपर नीचे हो गए तो, तो आप एक डॉट की पॉइंट यहाँ से यहाँ लगाते चले जाएंगे। अब सेम पेटल हम इधर भी बनाएंगे, ऊपर ज़्यादा स्पेस है, नीचे जाके कम हो गए, ऊपर ज़्यादा है, नीचे जाके कम होते चले गए, फिर ऊपर में ज़्यादा है, नीचे जाके कम हो गए, ऊपर में पेटल्स ज़्यादा है, नीचे जाके कम हो गए। अब देखिए इस तरीके से जो आप प्रैक्टिस करेंगे, अभी सिंगल लाइन में प्रैक्टिस कर रहे हैं क्योंकि, लेकिन जब हम इसको बनाएंगे शीट पे तो हम यहाँ पे डबल लाइन यूज़ करेंगे, पर आपको अभी प्रैक्टिस वर्क में रहना है। प्रैक्टिस वर्क के लिए फिर इसको क्या करेंगे, एक ऊपर से डबल लाइन की कोट बना देंगे। अभी ना इसको सजाएंगे और ना ही कुछ करेंगे। इस तरीके से जो आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपसे कमल लोटस ड्रॉ होने लग जाएगा। नेक्स्ट <clears throat> फिर से एक सी में एक और लोटस की प्रैक्टिस करेंगे। और लोटस जो है माँ लक्ष्मी का आसन है, प्रिय है माँ लक्ष्मी को ये फूल, तो यहाँ ना मधुबनी मिथिला में ना इसकी बहुत मानता है और इस वजह से ये आर्ट में यूज़ लोटस ज़्यादा होता है। और सब आर्ट में आप देखेंगे, और सब आर्ट में आप देखेंगे जो रोज़ की, रोज़ फूल फ्लावर ज़्यादा बनते हैं, लेकिन यहाँ लोटस की ज़्यादा मानता इसलिए है क्योंकि एक तो ये प्योर है, प्योरिटी है इसमें, कीचड़ में भी खिलता है तो भी ये प्योर है, अपने आप को प्योर रखता है, भंवरे भी आते हैं तो भी ये प्योर है, माँ लक्ष्मी को बहुत ही प्रिय है। सब बहुत सारी देव देव मतलब देवता नहीं देवियों के आसन है, आसन स्वरूप है, लक्ष्मी जी को चढ़ाया भी जाता है पूजा में, लक्ष्मी पूजन में। तो इसलिए यही सब मान्यता के कारण यहाँ पे ना मिथिला कल्चर में ना इसकी इसको बहुत मानता है, बहुत लोग मानते हैं। जो लोटस फ्लावर है कोई भी शुभ चीज़ में तो वो अच्छा है। और सजावट के रूप में भी दूसरे फ्लावर से ज़्यादा हम लोग लोटस को ही यूज़ करते हैं। अब आप क्या करेंगे, एक लाइन पॉइंट डॉट करेंगे, यहाँ से नीचे कम हो जाएंगे इस तरीके से। अब सेम आपको लाइन लेना है जो छोटा बड़ा ना हो, तो आप इस तरीके से ड्रॉ आउट करते जाएंगे। फिर यहाँ ज़्यादा नीचे जाके कम, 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 इस तरीके से इनको जोड़ देंगे नीचे की तरफ। सेकेंड प्रैक्टिस वर्क, ये भी आपका लोटस ड्रॉ करा देगा, इससे भी आप लोटस ड्रॉ कर लेंगे। नेक्स्ट जो हमारा रहेगा वो प्रैक्टिस वर्क रहेगा इस तरीके से। तो इसको तो आपको सिंपल ड्रॉ करना पड़ेगा, नहीं तो आप एक लाइन ड्रॉ करेंगे यहाँ से, फिर लाइन के नीचे जाके कम हो जाएंगे, यहाँ से उठेंगे और लाइन के नीचे जाके कम हो जाएंगे। आप इस तरीके से भी ड्रॉ कर। इसमें क्या करेंगे, ये जो सेंटर है इस सेंटर की लाइन को इरेज कर देंगे। अब हमारा जो ये पैटर्न है, ये जो पैटर्न था अभी जो बना हुआ था, यहाँ पे वही पैटर्न बनेगा, नीचे जाके कम, फिर आप ये पॉइंट आउट लगा लेंगे, आपके सारे जो पेटल्स हैं एक जैसे बनेंगे। नीचे जाके कम होना है, नीचे जाके कम होना है, इस चीज़ का ध्यान रखना है जो नीचे जाके। सेकेंड प्रैक्टिस वर्क, ये भी आपका लोटस ड्रॉ करा देगा, इससे भी आप लोटस ड्रॉ कर लेंगे। नेक्स्ट जो हमारा रहेगा वो प्रैक्टिस वर्क रहेगा इस तरीके से। तो इसको तो आपको सिंपल ड्रॉ करना पड़ेगा, नहीं तो आप एक लाइन ड्रॉ करेंगे यहाँ से, फिर लाइन के नीचे जाके कम हो जाएंगे, यहाँ से उठेंगे और लाइन के नीचे जाके कम हो जाएंगे। आप इस तरीके से भी ड्रॉ कर। इसमें क्या करेंगे, ये जो सेंटर है इस सेंटर की लाइन को इरेज कर देंगे। अब हमारा जो ये पैटर्न है, ये जो पैटर्न था अभी जो बना हुआ था, यहाँ पे वही पैटर्न बनेगा, नीचे जाके कम, फिर आप ये पॉइंट आउट लगा लेंगे, आपके सारे जो पेटल्स हैं एक जैसे बनेंगे। नीचे जाके कम होना है, नीचे जाके कम होना है, इस चीज़ का ध्यान रखना है जो नीचे जाके कम होना है। अब ये जो लाइनिंग है ये इस तरीके से जुड़ती जाएंगी। यहाँ तक तो जुड़ गया, अभी सारा सिंगल लाइन में है, लेकिन जब ये बनेगा तो हमारा ये लाइनिंग्स जो रहेंगी हमारे पास वो डबल रहेंगी। एक आप ये प्रैक्टिस करेंगे, तब सबको हम लोग सीट पे सजाएंगे। अब नेक्स्ट जो हमारा रहेगा वो रहेगा इस तरीके से, इस तरीके से पैटल बनाएंगे, बीच का बनाएंगे लाइनिंग, फिर यहाँ ज़्यादा नीचे जाके कम, ज़्यादा नीचे जाके कम, ज़्यादा हो जाएगा नीचे जाके कम, फिर आप इस हिसाब से ड्रॉ कर लेंगे। और यहाँ ज़्यादा नीचे जाके कम, यहाँ ज़्यादा नीचे जाके कम, नीचे जाके कम, नीचे जाके कम, इस पॉइंट के हिसाब से चलेंगे। इसको यहाँ पे बस एक डॉट डालेंगे। अब इसमें क्या करना रहेगा आपको, हमारा जो बीच का पॉइंट है इसको हम लोग इस वे में भी ले सकते हैं, इस वे में भी ले सकते हैं, इस डिज़ाइन में भी इसको क्रिएट कर। इसमें क्या करना है, नीचे के जो पेटल्स हैं उसको हम और बढ़ा सकते हैं।
इस तरीके से थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं। तो ये फोर टाइप्स के फ्लावर प्रैक्टिस में लेने हैं। नेक्स्ट हम लोग फ्लावर के शीट्स बनाएँगे। चलिए, अब हमारा जो नेक्स्ट होगा काम वो होगा बॉर्डर पे। फर्स्ट बॉर्डर, यहाँ से इस लाइन को डबल करेंगे। ये लाइन आपने पेंसिल से बनाई थी, अब इस पे आप जेल पेन का वर्क कर देंगे और सब लाइंस को डबल करेंगे। मैं इस रो में आपको बॉर्डर बना के दिखा दूँगी। आप चारों कॉर्नर पे बॉर्डर बनाएँगे और एक शीट, उसके सेंटर का शीट खाली रखेंगे और उस शीट पे हम लोग वर्क करेंगे, फ्लावर डिज़ाइन करेंगे। जो भी फ्लावर की अभी प्रैक्टिस ली है वही सारे फ्लावर्स हम लोग वहाँ सेट करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ क्या करना है, ये जो ऊपर का रो है ना, ऊपर के रो में इस तरीके से लाइन ड्रॉ करनी है। अब यहाँ क्या करेंगे, ऊपर के रो में सारे में यही डिज़ाइन ड्रॉ करना है। जब आप सीखने के वे में चीज़ों को बनाएँगे, जो आपने बनाना कैसे सीखा स्टेप बाय स्टेप, तो आप इन चीज़ों का कहीं भी यूज़ कर पाएँगे। बट जिस तरीके से मैंने एक शीट बना लिया, जिस तरीके से लोग वीडियो बनाते हैं जो एक शीट प्रॉपर रेडी करके दिखा देते हैं और बताया जाता है जो आपने मधुबनी पेंटिंग सीख लिया, वो सीखना नहीं हुआ। वो तो ये चीज़ हो गया तो जो चीज़ मैंने ड्रॉ की है वही चीज़ आपने भी ड्रॉ कर ली बस। लेकिन इस डिज़ाइन में यहाँ सीखने के वे में क्या होगा, सीखने के वे में ये होगा जो इससे आप ना वैरायटी कवर कर पाएँगे, बहुत सारी चीज़ें आपको समझ में आने लगेंगी। अब नेक्स्ट में क्या करेंगे, इस तरीके से करेंगे और आपको क्या करना है, चारों कॉर्नर पे करना है। मैंने एक तरफ डिज़ाइन बना के दिखा दिया, आपको क्या करना है, चारों तरफ इस डिज़ाइन को इस रो में भी करना है, इस रो में भी करना है, इस रो में भी करना है। तो एक पेपर आप रेडी रखेंगे, देन उसका सेंटर खाली रहेगा। जब उसका सेंटर खाली रहेगा तो वहाँ हम लोग इस तरीके फ्लावर्स को सेट करके उसमें वाटर बनाना भी, पानी बनाना भी उसी में हम सिखाएंगे आपको। स्टेप बाय स्टेप सीखने में मज़ा भी आएगा और आपको चीज़ें समझ में भी आएंगी।
क्लासेस के लिए अगर कोई जुड़ना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर डालिएगा। क्लासेस होती हैं ऑनलाइन, अवेलेबल क्लासेस हैं, ऑनलाइन है सारे क्लासेस अवेलेबल, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर आपका लिखिएगा। चलिए अब ये लाइन हमारी सीधी रहेगी, ये जो सीधी लाइन रहेगी इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, कचनी फॉर्म बोलते हैं, कचनी बोलते हैं मधुबनी आर्ट में इसको कचनी नाम दिया गया। और ये सब काम अभी आप लोग जेल पेन से करेंगे। क्या किससे करना है, सारे के सारे वर्क हम लोग जेल पेन से करेंगे। और ये जो पेंसिल की आउटलाइनिंग है उसको भी जेल पेन से आप लोग डबल आउटलाइनिंग कर लेंगे। इस आउटलाइनिंग को भी जेल पेन से चारों कॉर्नर में कर लेंगे। अब ये जो रेडनेस वाला डिज़ाइन है वो सब में जाएगा, उससे पहले इस साइड का डिज़ाइन सेट करें। ग्रीन कलर स्लैंडिंग में है, यहाँ पे जो है, यहाँ पे क्या है, स्लैंडिंग में लाइन जा रही है, फिर एक दूसरे को कट कर रही है। अब पेटल्स में है, जो पेटल्स जो है, पेटल्स में हम क्या करेंगे, जिस हिसाब से पेटल्स बने हैं उसी हिसाब से ड्रॉ करते जाएंगे। इसमें क्या करेंगे, छोटे-छोटे बिंदु जो मैंने आपको उस पॉइंट में दिखाया था, फ्री हैंड वर्क में सिखाया था, वही बिंदी छोटे-छोटे वर्क में डाल देंगे। और हमारा ये जो पॉइंट रहेगा, ये जो पॉइंट रहेगा वो रेड से हाफ फिलिंग में रहेगा, मतलब इसको पूरी फिलिंग में नहीं लानी है, इस तरीके से। तो ये डिज़ाइन हमारे चारों कॉर्नर में बनेंगे। इस तरीके से लाइनिंग मैं स्किप नहीं कर रही हूँ, मैं कोशिश कर रही हूँ बीच बीच में ड्राइंग का पार्ट्स आपको दिखाती रहूँ। फिर मैंने इसको छोटा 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 इसको रेड से कन्वर्ट कर करके, और ये काम मैंने जेल पेन से ही किया है। आपको मन हो ये काम ब्रश पेन से करने का तो आप ब्रश पेन से भी कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। इसमें मैंने क्या किया है, बिंदी कवर किया है इस तरीके से। पार्ट बाय पार्ट जब आप चीज़ों को सीखेंगे तो इस आर्ट में क्या होगा, इस आर्ट में क्या, किसी भी आर्ट में आप आ, अपने मेथड से कुछ भी ड्रॉ करना सीख जाएंगे। लेकिन बस एक शीट मैंने बना दिया, मैंने उसे अपलोड कर दिया और वही एक शीट आप हूबहू बनाते हैं तो उसमें उससे कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। मैं आप आ, अपने मेथड से कुछ भी ड्रॉ करना सीख जाएंगे। लेकिन बस एक शीट मैंने बना दिया, मैंने उसे अपलोड कर दिया और वही एक शीट आप हूबहू बनाते हैं तो उसमें उससे कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। उसके अलावा आप कुछ बना पाएंगे? सिर्फ उस एक शीट को बनाने के बाद आप कुछ बना पाएंगे? नहीं बना पाएंगे। लेकिन पार्ट बाय पार्ट जब आप चीज़ों को सीखेंगे तो आप बहुत सारी चीज़ें ड्रॉ कर पाएंगे। अब यहाँ पे ये लास्ट सेक्शन में बिंदी वर्क जा रहा है। अब मैंने तो एक लाइन ड्रॉ किया है, लेकिन आप एक कॉर्नर ड्रॉ किया है, लेकिन आपको one two three four four corner draw करने हैं। जिस पेजेस पे लोगे आप, अगर अगर आपका पेज इतना ही बड़ा है, सपोज़ आपका पेज इतना ही बड़ा है, तो आप क्या करेंगे, तो आप इसमें भी बॉर्डर इस तरीके से ड्रॉ करेंगे, चार कॉर्नर इसका सेट करेंगे, फिर इसको डबल लाइन करेंगे, फिर इसमें वन फिंगर की गैपिंग में आप बॉर्डर लेंगे और इस बॉर्डर में, इस स्पेस में आप वही ट्रायंगल वाला डिज़ाइन सेट करेंगे और इस स्पेस में, इस स्पेस को आप खाली रखेंगे नेक्स्ट हमारे फ्लावर वर्क के लिए। Thank you for watching.